स्वागत है आप सभी का उड़ान IAS academy के ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में। मैं ऋषि साहू इस वीडियो में बात करूंगा छत्तीसगढ़ करंट अफेयर्स की। तो देखते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न। प्रश्न है, छिंदिया, जो कि सूरजपुर जिला का एक ग्राम पंचायत है, को बेहतर जल प्रबंधन हेतु सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत का पुरस्कार प्राप्त हुआ है। आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए प्रथम पुरस्कार, ऑप्शन बी तृतीय पुरस्कार, ऑप्शन सी द्वितीय पुरस्कार तथा ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो हम देखते हैं छत्तीसगढ़ शासन को मिले 2022 में राष्ट्रीय पुरस्कार की। तो अब तक बात करूं मैं 19 अप्रैल 2022 की स्थिति में तो तीन राष्ट्रीय पुरस्कार छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट को मिल चुका है, जिसमें से एक राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है 29 मार्च को 2022 को, वो है सूरजपुर जिला के छिंदिया ग्राम पंचायत। द्वितीय राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है बेहतर जल प्रबंधन के लिए, वहीं 21 मार्च 2022 को मिला है कोंडागांव जिला के आदिवासी महिलाओं को, और 19 अप्रैल 2022 को मिला है एलेट्स इनोवेशन अवार्ड 2022 गोधन न्याय योजना को। तो गोधन न्याय योजना वाले क्वेश्चन यहाँ पर हमने मेंशन नहीं किया है क्योंकि 19 अप्रैल की कहानी है। आपको अब करंट अफेयर्स की, छत्तीसगढ़ करंट अफेयर्स की निरंतर वीडियो प्राप्त होंगी, उसमें आपको करंट्स मिलते चलेंगे। तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन सी, द्वितीय पुरस्कार मिला है इस छिंदिया ग्राम पंचायत। हमारा अगला प्रश्न है, भारत सरकार के सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग मंत्रालय द्वारा खाद्य प्रसंस्करण के क्षेत्र में किस जिला के आदिवासी महिलाओं को उत्कृष्ट कार्य करने हेतु सम्मानित किया गया है? आपके ऑप्शन है option A Dantewada, option B Kondagaon, option C Bastar और ऑप्शन डी जशपुर। इसका उत्तर है ऑप्शन बी कोंडागांव जिला। अगला प्रश्न है, प्रदेश में कितने स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम स्कूल स्थापित किए गए हैं? अगर हम स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम स्कूल की बात करें तो शिक्षा सत्र 2020-21 में बावन ऐसे स्कूल की स्थापना की थी छत्तीसगढ़ शासन ने, और वर्ष 2021-22 शिक्षा सत्र में 119 स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम स्कूल की स्थापना की है। अगर कुल की बात करें तो अब तक 171 Swami Atmanand English medium school स्थापित किए जा चुके हैं। आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए बावन, ऑप्शन बी 119, ऑप्शन सी 33 और ऑप्शन डी 171। तो हमारे उत्तर है ऑप्शन डी, पहले सत्र में आया बावन और दूसरे सत्र में आया 119।
अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा कितने लघु वनोपजों की खरीदी न्यूनतम समर्थन मूल्य में की जा रही है? अगर हम बात करें तो छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट जो है वर्तमान में पैंसठ लघु वनोपज की खरीदी न्यूनतम समर्थन मूल्य में करती है। आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए बावन, ऑप्शन बी पैंसठ, ऑप्शन सी इकसठ, ऑप्शन डी तैंतीस। तो हमारे उत्तर है ऑप्शन बी पैंसठ। प्रश्न अगला है, राजीव गांधी भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना का संबंध है। यहाँ पर पूछा जा रहा है कि राजीव गांधी भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना कब शुरू हुआ? अगर इसकी हम बात करें तो ये शुरू हुआ है प्रदेश में तीन फरवरी 2022 को, और इस योजना के माध्यम से भूमिहीन किसानों को प्रतिवर्ष 6000 राशि देने का प्रावधान किया गया है। वहीं बजट 2022-23 में घोषणा की गई है कि इसको आगामी वर्षों से 7000 किया जाएगा, लेकिन इस साल जो है इसमें 6000 की राशि दी जाएगी। और 3 फरवरी 2022 को पहले किस्त के रूप में 2000 की राशि तीन लाख चौवन हजार पाँच सौ तेरह हितग्राहियों के खातों में पहुंचाया गया है। ये लाभार्थी हैं जो इस योजना का लाभ लिए हैं पहले किस्त के रूप में 2000 रुपए का पहला किस्त दिया गया इसी तिथि को। तो हमारा उत्तर होना चाहिए किस वर्ष से इसका संबंध है, तो संबंध है वर्ष 2022। ऑप्शन ए है आपके 2021, ऑप्शन बी है आपके 2022, ऑप्शन सी है 2020 और ऑप्शन डी है 2019। तो हमारा उत्तर होगा ऑप्शन बी वर्ष 2022। अगला प्रश्न है, राजीव युवा मितान क्लब योजना का शुभारंभ किया गया। जिस दिन राजीव गांधी भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना की शुरुआत हुई उसी दिन ही इस योजना की भी शुरुआत हुई। कहने का मतलब इस योजना की शुरुआत हुई है 3 फरवरी 2022 को, और इस योजना के माध्यम से ग्राम पंचायतों तथा सभी नगरीय निकायों में तेरह हजार दो सौ उनहत्तर ऐसे क्लब स्थापित किए जाएंगे। आपके ऑप्शन है इस प्रश्न के, ऑप्शन ए 3 फरवरी 2022, ऑप्शन बी 7 फरवरी 2022, ऑप्शन सी 1 जनवरी 2022 और ऑप्शन डी 21 मई 2020। तो हमारा उत्तर है 3 फरवरी 2022, ऑप्शन ए। प्रश्न है हमारा, राजीव गांधी भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना अंतर्गत 3 फरवरी 2022 को प्रथम किस्त के रूप में कितने हितग्राहियों को 2000 रुपए अंतरित की गई? थोड़ी देर पहले आपको हमने बताया कि 3 फरवरी 2022 को राजीव गांधी भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना की शुरुआत हुई है और इसके पहले किस्त के रूप में तीन लाख चौवन हजार पांच सौ तेरह हितग्राहियों को 2000 रुपए की राशि अंतरित की गई है। ऑप्शन है आपके, ऑप्शन ए एक दशमलव पांच तीन लाख, ऑप्शन बी पांच दशमलव पांच दो लाख, ऑप्शन सी तीन दशमलव पांच चार लाख और ऑप्शन डी दस लाख। तो इसका उत्तर है ऑप्शन सी तीन दशमलव पांच चार लाख लगभग। प्रश्न है हमारा, छत्तीसगढ़ के प्रत्येक नगरीय निकायों में निम्नलिखित में से किसकी स्थापना की जाएगी जहां स्व सहायता समूह द्वारा निर्मित उत्पादों का विक्रय किया जाएगा? आपके ऑप्शन है S mart, option B B mart, option C C mart तथा ऑप्शन डी किसान मार्ट। अगर हम बात करें तो ऐसे स्व, स्व सहायता समूह के द्वारा निर्मित उत्पादों के विक्रय के लिए छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट के द्वारा बजट 2021-22 में प्रावधान किया गया था सी मार्ट की। तो इसका उत्तर है ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में कब से मुख्यमंत्री नोनी सशक्तिकरण सहायता योजना प्रभावशील किया गया है? अगर हम इस योजना की बात करें तो इस योजना के माध्यम से पंजीकृत मजदूर वर्ग जिनके प्रथम दो पुत्रियों को एक मुश्त 18 वर्ष की आयु पूर्ण होने के पश्चात 20,000 की राशि सहायता के रूप में दी जाएगी। और यह योजना हमारे प्रदेश में 29 जनवरी 2022 से प्रभावशील है। अगर ऑप्शन की हम बात करें तो ऑप्शन ए में है 29 फरवरी 2020, ऑप्शन बी में 29 जनवरी 2022, ऑप्शन सी में है 29 जनवरी 2021 और ऑप्शन डी है 3 फरवरी 2022। तो हमारा उत्तर है ऑप्शन बी 29 जनवरी 2022 से ये योजना हमारे राज्य में प्रभावशील है या लागू है। अगला प्रश्न है हमारा, मावली माता मेला का आयोजन होता है। फरवरी में हम जानते हैं कि बस्तर क्षेत्र के नारायणपुर में प्रतिवर्ष एक प्रसिद्ध मेला का आयोजन होता है जिसको मावली माता मेला बोलते हैं और इसका आयोजन जो है नारायणपुर में होता है। वहीं अगर हम बात करें तो बस्तर में दो और प्रसिद्ध मेला है, एक है दंतेश्वरी माता के सम्मान में होता है जिसको बोलते हैं दंतेवाड़ा में फागुन मड़ई, और एक कोंडा गांव में आयोजित होता है फागुन मड़ई, ये फागुन महीना में होता है। तो हमारा उत्तर है मावली माता बोला जा रहा है तो मावली माता मेला का आयोजन कहाँ होता है? ऑप्शन ए है दंतेवाड़ा, ऑप्शन बी है कोंडागांव, ऑप्शन सी है नारायणपुर, ऑप्शन डी है बस्तर। तो हमारा उत्तर होगा ऑप्शन सी नारायणपुर। अगला प्रश्न है, doctor APJ Abdul Kalam planetarium कहाँ स्थापित है? ऑप्शन है आपके option A Bilaspur, option B Raipur, option C Durg और ऑप्शन डी कोरबा। तो इसका उत्तर है ऑप्शन ए बिलासपुर में इसका उद्घाटन किए हैं माननीय मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने। प्रश्न है आपका, छत्तीसगढ़ विधानसभा के बजट सत्र 2022 का आयोजन हुआ। आप जान रहे हैं कि जो हमारी अभी विधानसभा चल रही है वो कौन सी विधानसभा है? पांचवी विधानसभा है। और बजट सत्र हुआ अभी हाल ही में 2022 का, जो कि इस पांचवी विधानसभा का तेरहवें नंबर का सत्र है, तेरहवां सत्र है जो बजट सत्र 2022 हुआ वो। अब यहाँ पर प्रश्न में पूछा जा रहा है कि इस बजट सत्र की अवधि क्या थी, तो अगर मैं अवधि की बात करूं तो यह बजट सत्र 7 मार्च से 25 मार्च के बीच आयोजित की गई है।
जिसमें सैटरडे, संडे और होली का त्योहार पड़ा, उसमें अवकाश रही। तो अवधि जानना है आपको 7 मार्च से 25 मार्च वर्ष 2022 की अवधि में बजट सत्र हुआ है। फिर जानना है कि इस, इस अवधि में कितने बैठकें हुई विधानसभा की बजट सत्र में, तो कुल 13 बैठकें अब आयोजित की गई है। ऑप्शन है आपके 7 मार्च से 30 मार्च वर्ष 2022, ऑप्शन बी है 6 मार्च से 23 मार्च, ऑप्शन सी है 28 फरवरी से 20 मार्च और ऑप्शन डी है 7 मार्च से 25 मार्च। तो आपका उत्तर होगा ऑप्शन डी 7 मार्च से 25 मार्च। अगला प्रश्न है, बजट सत्र 2022 में छत्तीसगढ़ विधानसभा की कितनी बैठकें हुई? तो अभी मैंने आपको बताया कि 7 मार्च से 25 मार्च बजट सत्र की अवधि रही है इस पांचवी विधानसभा के तेरहवें सत्र की, और इसमें कितनी बैठकें हुई हैं? तो 13 बैठकें हुई हैं। आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए 13, ऑप्शन बी 16, ऑप्शन सी 15, ऑप्शन डी 14। तो हमारा उत्तर है ऑप्शन ए 13 बैठकें हुई है। प्रश्न है आपका, राज्य वीरता पुरस्कार 2021 से सम्मानित किए गए हैं। राज्य वीरता पुरस्कार कहने से आशय है राज्य में ऐसे बच्चे जिन्होंने अपने विवेकशीलता और वीरता का प्रदर्शन करते हुए किसी की जान बचाई है, ऐसा अद्भुत कार्य किया हो जिससे किसी की जान बची हो, तो सराहनीय कार्य के लिए छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट के द्वारा राज्य वीरता पुरस्कार दिया जाता है। और यह वीरता पुरस्कार दो बच्चों को दिया गया है। एक बच्चे हैं उनका जिला है कोरबा और दूसरा बच्चा है वो वो है धमतरी। तो कोरबा के हैं वो है अमन ज्योति जाहिरे और जो धमतरी से वो है शौर्य प्रताप चंद्राकर। तो इन दोनों को मिला है राज्य वीरता पुरस्कार 2021, अमन ज्योति जाहिरे और शौर्य प्रताप चंद्राकर। ऑप्शन में ए में दिया हुआ है अमन ज्योति जाहिरे, ऑप्शन बी है दुर्गेश सोनकर, ऑप्शन सी है शौर्य प्रताप चंद्राकर और ऑप्शन डी है ए एवं सी दोनों। तो हमारा उत्तर होगा क्या? ऑप्शन डी ए एवं सी दोनों। अब आपको याद रखना है राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार 2021, तो अमन ज्योति जाहिरे को राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया भारत सरकार के द्वारा। राज्य वीरता तो मिला ही है, साथ में राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार भी इनको प्राप्त हुआ है। अगला प्रश्न है, राज्य के गौठानों में स्व सहायता समूहों द्वारा प्राकृतिक रूप से निर्मित विभिन्न प्रकार के उत्पाद का एकीकृत ब्रांड नेम है। अब हमारे यहाँ गौठान स्थापित किए गए नरवा गरवा घुरवा बारी में से, और उन्हीं गौठानों में स्व सहायता समूह की महिलाओं के द्वारा विभिन्न प्रकार के चीजों का, प्राकृतिक चीजों का निर्माण किया जा रहा है। अब वो जो निर्माण किया जा रहा है उसको गवर्नमेंट के द्वारा ब्रांड नेम दिया गया है, उसी ब्रांड नेम से उन उत्पादों का विक्रय होगा? तो ऑप्शन आपके ए है छत्तीसगढ़, ऑप्शन बी है अर्थ, ऑप्शन सी है सी हर्बल्स और ऑप्शन डी है डोनेक्स। तो हमारा उत्तर है ऑप्शन बी, अर्थ नाम दिया गया है। जितने भी स्व सहायता समूह की महिलाएं उत्पादित करेंगी वस्तु, उनको इस ब्रांड नेम से विक्रय किया जाएगा। प्रश्न है आपका, मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना अंतर्गत कितनी राशि स्वीकृत की जाती है? तो हम मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना की बात करें तो इस योजना के माध्यम से पच्चीस हजार की राशि हितग्राहियों को दी जाती है। गरीब परिवार के लोगों के लड़कियों के विवाह के लिए छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट के द्वारा पच्चीस हजार की राशि स्वीकृत की जाती है, जिसमें से उन्नीस हजार की राशि उपहार स्वरूप जो उपहार वगैरह लिए जाते हैं उस पर खर्च किया जाता है। एक हजार की राशि इनको बैंक ड्रॉप या चेक के माध्यम से प्रदान की जाती है, जबकि पांच हजार की राशि जो है आयोजन पर खर्च की जाती है। आप सुनते होंगे कि सामूहिक विवाह का आयोजन किया गया, कहीं कोई उत्सव हुआ या किसी जिला में, तो उसके माध्यम से इस राशि का अंतरण किया जाता है हितग्राहियों को। तो इसका उत्तर है ऑप्शन ए में देखिए आप पंद्रह हजार, ऑप्शन बी में देखिए बीस हजार, ऑप्शन सी है तीस हजार और ऑप्शन डी है पच्चीस हजार। तो हमारा उत्तर होगा ऑप्शन डी, पच्चीस हजार रुपए की राशि स्वीकृत की जाती है छत्तीसगढ़ शासन के द्वारा। प्रश्न है, मार्च 2022 से निम्नलिखित में से किन जिलों में फोर्टिफाइड चावल का वितरण किया जाएगा? तो निर्णय लिया गया है छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट के द्वारा कि प्रदेश के जो आकांक्षी जिले हैं, नीति आयोग का जो आकांक्षी जिला कार्यक्रम चल रहा है 2018 से, उसमें प्रदेश के कितने जिले शामिल है? 10 जिले शामिल है। आपको पहले तो ये याद रखना है कि आकांक्षी जिला कार्यक्रम में प्रदेश के 10 जिले शामिल है। अब ये जानना है कि वो 10 जिले कौन-कौन से हैं। तो हम उन 10 जिलों की बात करें तो इस आकांक्षी जिला कार्यक्रम में बस्तर डिवीजन में जितने जिले हैं, कितने जिले हैं? 7 जिले, वो सातों जिला शामिल। उत्तर बस्तर कांकेर, नारायणपुर, बीजापुर, दक्षिण बस्तर दंतेवाड़ा, सुकमा, बस्तर और कोंडागांव, ये पूरे 7। इसके अलावा दुर्ग डिवीजन का ये जिला है कबीरधाम, उसके नीचे है राजनांदगांव, तो राजनांदगांव शामिल है। इसके अलावा रायपुर डिवीजन का एक जिला है महासमुंद, यह आकांक्षी जिला कार्यक्रम में शामिल है। और बिलासपुर डिवीजन में एक जिला है कोरबा। तो ये 10 जिले, कौन कौन से 10 जिले? ये राजनांदगांव, ये आपका महासमुंद, उसके बाद बस्तर डिवीजन के पूरे ये 7, तो हो गए 9, और कोरबा करके 10, ये आकांक्षी जिला कार्यक्रम में शामिल। इसके अलावा हाई बर्डन जिले, हाई बर्डन जिले कहने का मतलब जहां पर कुपोषण और एनीमिया की स्थिति अभी भी बरकरार है, तो उन जिलों में फोर्टिफाइड चावल का वितरण किया जा रहा है, जिसके माध्यम से पोषण की व्यवस्था सुनिश्चित की जा सके और कुपोषण और एनीमिया की समस्या को निरंतर रूप से कम किया जा सके, क्रमिक रूप से धीरे धीरे कम हो सके। तो हाई बर्डन जिले कौन कौन से हैं? तो हाई बर्डन जिलों में शामिल है एक हमारा कबीरधाम और दूसरा हमारा रायगढ़। ये हाई बर्डन जिले और ये 10 जो है आकांक्षी जिले, इन्हीं जिलों को लेकर हमारे यहाँ फोर्टिफाइड चावल वितरण किया जा रहा है मार्च 2022 से। तो ऑप्शन ए है हमारे आकांक्षी जिले, ऑप्शन बी है हमारे हाई बर्डन जिला, ऑप्शन सी में है ए एवं बी और ऑप्शन डी में है इनमें से कोई नहीं। तो हमारा उत्तर होगा क्या? ए एवं बी। हाई बर्डन जिले कबीरधाम रायगढ़ को रखा गया, जिसके, जिसमें मार्च 2022 से फोर्टिफाइड चावल का वितरण किया जाना है। और वो 10 आकांक्षी जिले आपको जानना भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग के उपाध्यक्ष हैं। ऑप्शन है आपके R N Verma, option B C L Patel, option D D N Sahu और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका उत्तर है option A R N Verma. आपको याद रखना है इस आयोग के अध्यक्ष कौन है, तो इस आयोग के अध्यक्ष है थानेश्वर साहू जी। अगला प्रश्न है, दिसंबर 2021 में निम्नलिखित में से किसे जीआई टैग मिला है? अगर हम बात करें दिसंबर 2021 की, तो इसमें जीआई टैग दिया गया है धमतरी जिला के नगरी क्षेत्र में फसल है धान का प्रजाति है दुबराज, इसको जीआई टैग मिला है। अगर ऑप्शन देखें तो ऑप्शन ए में है नगरी दुबराज, ऑप्शन बी में है रतनपुर महामाया, ऑप्शन सी में है सिहावा जीरा फूल, ऑप्शन डी में है देवभोग। तो इसका उत्तर है ऑप्शन ए नगरी दुबराज को वर्ष 2021 दिसंबर में जीआई टैग प्राप्त हुआ है। अगला प्रश्न है, प्रदेश में अरपा महोत्सव का आयोजन होता है। अब अरपा महोत्सव आप जानते हैं कि 10 फरवरी 2020 को प्रदेश के 28वां जिला के रूप में, 28वां जिला के रूप में अस्तित्व में आया है। कौन सा जिला? बिलासपुर के पुनर्गठन से गौरेला, पेंड्रा, मरवाही ये जिला अस्तित्व में आया है। और 10 फरवरी को इसी जिला के निर्माण के उपलक्ष्य में ही अरपा महोत्सव की घोषणा की गई थी। और पहली बार अरपा महोत्सव हुआ 10 फरवरी 2021 को और दूसरा अरपा महोत्सव हुआ है वर्ष 2022 को। तो संबंध है इसका 10 फरवरी से। ऑप्शन है आपके 20 फरवरी, ऑप्शन बी है 10 फरवरी, ऑप्शन सी है 12 जनवरी और ऑप्शन डी है 26 जनवरी। तो हमारा उत्तर है ऑप्शन बी 10 फरवरी को हर साल गौरेला पेंड्रा मरवाही के पेंड्रा रोड में अरपा महोत्सव का आयोजन किया जाता है। ये थे आपके छत्तीसगढ़ करंट अफेयर्स के महत्वपूर्ण MCQs। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें तथा अधिक से अधिक शेयर करें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।